स्वागत है आपका मित्र, अपने बालों को जड़ से मजबूत बनाने के लिए, पतले बालों को घना करने और उनमें चमक लाने के लिए बस आपको ये सात नियम अपना लेने हैं और फिर आपकी हेयर की क्वालिटी पहले से दस गुना बेहतर हो चुकी होगी। यहाँ तक कि ये नियम बालों में इतनी अच्छी तरह काम करते हैं कि आपके सफेद बाल भी वापस से काले होने लग जाएंगे। बस आपको एक भी नियम मिस नहीं करना, क्योंकि सातों नियम एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहला नियम है बालायम का। सुबह खाली पेट अपने नाखूनों को इस तरह से रगड़ना है, क्योंकि इसका गहरा संबंध है हमारे बालों की जड़ों के साथ। इस तरह से रगड़ने से सर्कुलेशन बढ़ जाता है, जिससे कि बालों की जड़ें मजबूत होती हैं और सफेद बाल काले हो जाते हैं। इसके बाद अगला नियम है दोस्तों, पृथ्वी मुद्रा का अभ्यास। इसमें आपको अपनी अनामिका को अंगूठे के ऊपर वाले हिस्से से स्पर्श करना है और बाकी की तीन उंगलियां सीधी रहेंगी। इस तरह दोनों हाथों में बनाकर अपने घुटने पर रखना है। पंद्रह मिनट इसका अभ्यास करें। तीसरा नियम है दोस्तों कि आपको अपनी डाइट में चार चीजों को लेकर आना है। रोज आपको इनका सेवन करना है अपने बालों को मजबूत बनाने के लिए। पहला, करी पत्ता। दूसरा, गाजर। तीसरा, दो चम्मच देसी घी। और चौथा, आंवला। आंवले का पाउडर हो सकता है, जूस हो सकता है। और हमारा चौथा नियम है योग अभ्यास। दो आसन काफी ज्यादा प्रभावशाली हैं, शीर्ष आसन और सर्वांग आसन। इन दोनों में से कम से कम एक आसन का अभ्यास आपको आने वाले तीन महीने तक लगातार करते रहना है। अगला नियम है दोस्तों, बालों में सही तेल का उपयोग करना। जैसे कि अगर आप किसी ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पर ह्यूमिडिटी ज्यादा है, तो आप यूज कर सकते हैं नारियल का तेल। सभी तरह के हेयर में ये बहुत ज्यादा अच्छे से काम करेगा। बस ठंड में अवॉइड करके चलें, क्योंकि बॉडी के लिए कूलिंग होता है। अब मान लीजिए आपको डैंड्रफ की बहुत ज्यादा समस्या रहती है, तो आप बादाम का तेल यूज कर सकते हैं। और जिनके बाल रूखे सूखे रहते हैं वो सरसों का तेल यूज करें। और जो ये चाहते हैं कि भाई मुझे तेजी से बाल बढ़ाने हैं, तो आप कैस्टर ऑयल का यूज कर सकते हैं। बालों के लिए अगला नियम है दोस्तों, अपने वात को संतुलित रखना। शरीर में जैसे ही वात दोष बढ़ जाता है ना, तो बालों की झड़ने की समस्या हो सकती है। तो करना यह है कि आपको हफ्ते में चार बार बॉडी को अच्छे से मसाज करना है, जिससे कि वात ना बढ़ जाए शरीर में। बुढ़ापे में जाकर आपने देखा है लोगों के बाल झड़ जाते हैं, तो उनका वात दोष बढ़ा रहता है। और अगली चीज का आपको खास ख्याल रखना है। एक भाई ने पूछा था इसके बारे में कि क्या ब्रह्मचर्य पालन करने से हमारे बालों पर इसका कोई प्रभाव पड़ता है, क्योंकि हमने देखा है 100 साल तक ऋषि मुनियों के बाल कितने अच्छे रहते हैं। तो देखिए मित्र, ब्रह्मचर्य बालों को बढ़ाने के लिए नहीं है, लेकिन जो आप जानना चाह रहे हैं उसको इस तरह से समझें कि ब्रह्मचर्य पालन कर रहा है अगर कोई इंसान, तो वो स्ट्रेस में नहीं जीता। और यही जो स्ट्रेस है, टेंशन है, ये हमारे बालों का दुश्मन है। और साथ में आप ये भी देखें कि आपका जो भोजन होता है ब्रह्मचर्य में, वो सात्विक है, यानी शरीर के तीन दोष वात, पित्त और कफ संतुलित रहते हैं। यही दोष बिगड़ जाते हैं अगर, तो बहुत छोटी उम्र में लोगों के बाल सफेद हो जा रहे हैं। और हमें यह भी देखना पड़ेगा कि जो ऊर्जा आप बचा रहे हैं ब्रह्मचर्य पालन करते हुए, उसमें भी शक्ति है। और जब आप उत्तम स्वास्थ्य के साथ जीना चाहते हैं तो आप ये कभी नहीं चाहेंगे कि आपकी कोई शक्ति चली जाए आपसे। इसलिए ब्रह्मचर्य भी जारी रखें और ये नियम सारे अपनाएं और आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट इससे मिलने वाला है। और मित्र, इंस्टाग्राम पर यह हमारा पेज है, यूजर नेम आप देख लें। इसके अलावा दूसरा कोई भी अकाउंट पेज हमारा नहीं है। आप यहां पर हमें मैसेज करें, पोस्ट में कमेंट कर दें और हमसे जितनी जल्दी हो पाएगा हम आपके सारे प्रश्नों का जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और दोस्तों, हमने आपकी सुविधा के लिए बेस्ट ब्रह्मचर्य किताब का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप देख सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।